बिना गालियों और अश्लीलता के ऐसे बनाई जाती है बेहतरीन वेब सीरीज। riteish deshmukh के ओटीटी डिबेट से आप भी इंप्रेस हो जाएंगे। pharma उद्योग में भ्रष्टाचार को दर्शाती pill एक मनोरंजक वेब सीरीज है जो अपने आठ एपिसोड के माध्यम से आपका ध्यान खींचती है। नमस्ते दोस्तों, abhi flick discuss में फिर से स्वागत है। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको जरूर पसंद आएगा। गालियां और गालियां तो आपने ओटीटी प्लेटफॉर्म की अधिकतर वेब सीरीज में जरूर देखी होंगी, लेकिन इसके बिना भी कोई अच्छा कंटेंट बन जाए और लोगों को पसंद आने काबिल हो, ऐसा कम ही होता है। riteish deshmukh ने अपने pill सीरीज के साथ अपने ओटीटी डेब्यू से जरूर पक्का कर दिया है कि वो बॉलीवुड, मराठी सिनेमा और अब ओटीटी के लिए एक सर्टिफाइड एक्टर हो गए हैं। कहानी की बात करें तो pill पूरी तरह pharma इंडस्ट्री और उसमें होने वाले झोल को दिखाती है। कहानी riteish deshmukh के किरदार के मेडिसिन अथॉरिटी ऑफ India यानी एमएआई में ट्रांसफर से शुरू होती है। इस ट्रांसफर के बाद कैसे नए डिपार्टमेंट में जाते ही उन्हें pharma इंडस्ट्री में चल रहे कई ऐसे स्कैम्स और फ्रॉड्स के बारे में पता लग जाता है जिनसे आम नागरिकों को खतरा है और वो इस गुत्थी को सुलझाने में लग जाता है, जिसके साथ कहानी आगे बढ़ती है। एक जानी मानी pharma कंपनी इस सीरीज में विलेन का किरदार निभा रही है। दोस्तों, अगर सीरीज के बारे में बात करें, riteish deshmukh और jio cinema की इस सीरीज के मेकर्स ने ये साबित कर दिया है कि गैंग वार, रोमांस और न्यूडिटी के अलावा भी कैसे एक बेहतरीन कहानी बुनी जा सकती है। pharma इंडस्ट्री और पेशेंट से जुड़े जिस मुद्दे को सीरीज में उठाया गया है उसे देखकर आपको लगेगा कि इसी तरह की कंटेंट का आपको इंतजार था। हालांकि कहानी को जहां आठ एपिसोड में बुना गया है, वहां उसे दो तीन एपिसोड कम में भी समेटा जा सकता था। अब एक्टिंग परफॉर्मेंस में आते हैं। फिल्म में riteish deshmukh के साथ साथ pawan malhotra, akshat chauhan और anshul chauhan भी नजर आएंगे। riteish deshmukh आपको डॉक्टर प्रकाश के रोल में नजर आएंगे, वहीं उनके ऑपोजिट आपको pawan malhotra pharma कंपनी के सीईओ के रोल में दिखाई देंगे। सभी की एक्टिंग शानदार है। riteish deshmukh ने ओटीटी डेब्यू का एग्जाम पास कर लिया है। दो मुख्य किरदारों के अलावा भी सभी एक्टर्स ने कहानी की गंभीरता को समझकर एक्टिंग के साथ जस्टिस किया है। डायरेक्शन की बात करें तो pill का डायरेक्शन किया है Raj Kumar Gupta ने। ये कहा, ये कहना गलत नहीं होगा कि सीरीज में सभी को अच्छा स्क्रीन टाइम दिया गया है, हर किरदार को एस्टेब्लिश होने का मौका दिया गया है। कहानी शुरुआत से आखिर तक एक ही पेस पर चलती है और हर एपिसोड के साथ आपकी उत्सुकता को बढ़ाती है। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।
Thank you for watching the video.